आसुमा की जै हो आंटे बढ़िया बनाया अपने डो से मज़ा आ गया आज रात में टैल से चलाना नहीं हुँँँँँँदी जा रही है फूल स्पीड में जल्दी जल्दी ताकि भेगना से जाएं इसलिए हेलो गाइज वेलकम बैक टू मैं चैनल कैसे हो आप सब आई होप आप सब अच्छे होगे तो गाइज अभी हो रहा है इवनिंग का टाइम और शाम के बज़ रहे हैं छे तो गाइज हम लोग जा रहे थे अभी पार्क घूमने के लिए हमारे घर के पास में एक पार्क है जहाँ पर मंदिर भी है वहाँ पर जस्ट अभी दो ती मिन पहले ही जूले लगे हुए हैं तो वहाँ पर हम लोग जा रहे थे घूमने के लिए देखने के लिए कि कैसे चुके हैं और आज है गाई हस्वेंट जी का बड़े तो आज में उनको देने वाली हूं सप्राइस और सप्राइस के लिए मैंने मंगा लिया है के लिए बद्दे केक भी बसाने ही वाला है तो उसी का हम बेट कर रहे हैं जैसी बद्दे केक आ जाएगा तो हम लोग भी पार् जाए रास्ते में आए तो उसको हम रिसीव कर लेते हैं फिर उसके बाद चलते हैं पार्क में और वहाँ पर जाके आपको पूरा सीन दिखाएंगे तो गाईज यह डिलिवरी वाले भीया आ चुके हैं और हमारा केक और भी आ चुका है तो गाईज देख सकते हैं हम लोग पार्क में आ चुके हैं और यहाँ पर देखिए जूले लग चुके हैं और यहाँ पर सीमेंट का काम चल रहा है अभी और मौसम भी आज बहुत अच्छा हो रहा है हलके अलकी सी बारिश की पूंदे आ रही है यह है यहाँ पर अभी दो जूले लगें स्लाइड वाले और अभी शायद एका जूला और लगेगा यहाँ पर यह देखिए हैं अपर कितना अच्छा लग रहा है शाम के टाइम में इतना सुन्दर सुन्दर सा वियू है यहाँ अच्छा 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 पर तो बच्चों का खेल खेलने से मनी नहीं भरता है लेकिन बारिश बहुत तेज हो रही है इस वजए से हम लोगों को जाना पड़ेगा घर पर क्योंकि दीरे दीरे बारिश तेज होती जा रही है और ज्यादा तेज बारिश हो वगई तो सब लोग भीग जाएंगे तो इसलिए हम लोगों को पापीज जाना पड़ेगा घर पे और हम लोग जा रहे हैं और दीदी जा रही है फुल स्पीड में जल्दी जल्दी ताकि बेगना से इसलिए पेड़ की नीचे खड़ियो यहां नहीं आरा पानी तो गाइस हस्बेंट जी भी आ चुके हैं घर पे और केक भी तैयारे केक भी आ गया है और मैंने हस्बेंट जी को सप्राइज भी दे दिया है केक का करने वाले हैं केक कटिंग और हस्बेंट जी आते ही देखिए चिपचाप से अपना फून चला रहे हैं लेटकर आराम से तो गाइस यह देखिए हमारा केक प्रेड़ी हो चुका है लगके और हस्बेंट जी अब केक काटने वाले हैं तो यू ऐपी बार दे टो यू ऑपी बार दे टो यू अपी बार दे टो यूख अब दूसरे को चोग लेटी कि लाओगे केक भी खिलाओगी यह देखो हमारा डॉगी भी एक्साइटेड हो रहा है केक खाने के लिए रखें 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 वहां फ्रीज पर रखें आई हूं के लिए खिलाओं पड़ाओं्स को कि कुछ राओं थिस्टाव्टाया पापाजी को यह कुछ भी खिलाओं पड़ाओं। अग्राद उपो दिया पिटा दोनी में हुँँँँँ नहीं तो ना क्या है सही नी आया गाई उसमें लगे जारा जुल को लगे तो नहीं कूल पर शाराप परो अब आप अगे पिस को लोगे अब आपके पिस परोगे जो आओ दिल बूजो के खालिया आयन कैसा है केक अच्छा है एगलस केक अच्छा है सबसे पहले अजबेंट जी ने केक फिनिश किया आदी अच्छा लगा हाँ में में तिनी अ पिए चमच तो तो टोटी निकली मेरी अच्छा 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 आज आज सब लोग केक खा चुके केक बहुत यम्मी था सबको बहुत पसंद आया और अब लोग खाएंगे खाना आज तो आज यहाँ पे चल रहा है डिनर टाइम सब लोग खाना खा रहे हैं हजबेंच जी चियर पर बैटके स्पेशल लाला खाना खा रहे हैं आज हमने बनाए हैं हजबेंच जी चशे नहीं परमाईश पर और उनके लिए फेशल बनाया है घुलाब जामुन फर्स्ट टाइम यरा बनाये हैं घर में अपने हाथ से जो कि बहुत ज्यादा टेस्टी बने है और सब लोग अभी खाना खा रहे हैं किमाची देने भी खाना खा रही हैं सब लोग खा रहे हैं कुछ निदे बादके हैं लुटे करने रख भाद बंदे है वावी खाने बैटी है अब बिचारी बड़ी लास्ट में खाती है मुझे नगा मेरी कहरे वाली हो आंटे बढ़िया बनाया आपने डोसे मज़ा आ गया तो गाइज अब रात हो चुकी है और सबने बहुत मज़ा किया पाटी में इंजॉय बहुत किया सबने और खाना भी बहुत टेस्टी बनाता तो आप सब कामों से सब लोग प्री हो गए हैं और सब अपने अपने रूम में रेस्ट कर रहे हैं तो गाइज आज की व्लॉग को यही तक रखते हैं व्लॉग पसंद आया हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब चरू कर देना तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में जट पर लिए थैंक्यू चिक्ट केर बाई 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 गुट नाइट